सुप्रभात आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल mechanical lovers में स्वागत है। मैं आपका मनदीप कुमार सिंह आज आपके लिए जॉब नोटिफिकेशन लेकर आया हूँ डीआरडीए के तरफ से, जो क्या है district rural development agency DRDA के तरफ से आपका जॉब नोटिफिकेशन आया है 2020। ठीक है, पोस्ट नेम क्या है, ग्राम रोजगार सेवक। जीआरएस पोस्ट के लिए आया हुआ है, ग्राम रोजगार सेवक के लिए। टोटल वैकेंसी है जिस तरह आप देख सकते हैं, टोटल वैकेंसी 103 पोस्ट के लिए है। और अप्लाई मोड क्या है, ऑफलाइन, मतलब आपको इस फॉर्म को अब ऑफलाइन भरना होगा। ठीक है, आप चलते हैं D R D A G S recruitment 2020 selection process क्या है। सिलेक्शन प्रोसेस आपका on the basis of merit, direct आप जो फॉर्म भरिएगा उसके मेरिट के बेसिस पे लिया जाएगा। और एज रिलैक्सेशन टाइम क्या है, ये देख सकते हैं, मिनिमम 18 साल है और मैक्सिमम 40 साल है। बाकी आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा एज पर रूल। अब बात करते हैं D D R D A G S recruitment education qualification क्या है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए, ठीक है, आप ट्वेल्थ के पास आउट होना चाहिए तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और भी ज़्यादा जानकारी चाहिए, ठीक है, तो आप मेरे नीचे कमेंट सेक्शन में जाकर देख सकते हैं, सब कुछ का लिंक मिला होगा, official website का लिंक होगा, notification link होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें बोला गया है कि आपको सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन अच्छी तरह से पढ़ना होगा, उसके बाद ठीक है, जो आप आपका जो फोटो मांगेंगे, जो डॉक्यूमेंट मांगेंगे, सभी का करेक्ट साइज होना चाहिए। ठीक है, अब बात करते हैं इम्पोर्टेंट डेट्स क्या है। देखिए डेट्स स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट है आपका 15 जुलाई 2020। ठीक है, 15 जुलाई आप 2020 तक इस फॉर्म को भर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं, देखिए इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी है, ठीक है, जो आप आपको लिंक हम प्रोवाइड कर देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपके लिए हम डाउनलोड करके रखे हुए हैं। ठीक है, देखिए district rural development agency Jaipur. ठीक है, यहाँ देख सकते हैं आप टोटल कितने पोस्ट के लिए है, टोटल है 103 पोस्ट के लिए, जिसमें एससी के लिए 33 और एसटी पोस्ट के लिए 70, टोटल हो गया 103। मेन और वुमेन में भी ये डिवाइडेड वैकेंसी डिवाइडेड है। ठीक है, एज रिलैक्सेशन का आज बात करें तो यहाँ देख सकते हैं 18 साल से 40 साल के बीच में होना चाहिए कैंडिडेट। ठीक है, अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन का बात किया जाए तो इक्विवेलेंट है टेन प्लस टेन टू का डिग्री भी है, यहाँ चेक कर सकते हैं। ठीक है, हायर सेकेंडरी का है। अगर और भी कुछ कंडीशन है जिसे देख सकते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जैसे यहाँ देख सकते हैं time order the candidates having qualification P G D A, B C A, M C A, B B tech, B B tech computer science, diploma I T computer science, M S computer science, ये सारे के भी जो है तो आप फॉर्म भर सकते हैं, मतलब टेक्निकल नॉन टेक्निकल सभी के लिए है। ठीक है, अब बात करें डोमिसाइल, डोमिसाइल क्या है यहाँ पढ़ सकते हैं आप, आप जयपुर डिस्ट्रिक्ट होना चाहिए। ठीक है, चलिए इस फॉर्म को जितना जल्दी हो सके आप भर लीजिए। टोटल 103 पोस्ट के लिए आया हुआ है। ठीक है, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें mechanical lovers यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।